Hello everyone, this is Seema and I welcome you all in the Civil Academy YouTube channel. एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ civil academy प्लेटफॉर्म पर। आज वन डे वन न्यूज़ में जो हम डिस्कस करने वाले हैं, it is related to Jain pilgrimage sites, यानी जैनियों की जो भी आपके तीर्थ स्थल हैं यूपी के अंदर स्पेसिफिकली हम उस पर बात करेंगे। और क्यों मैंने ये टॉपिक चूज़ किया है, बिकॉज अभी जो आपका यूपी PCS का एग्ज़ाम हुआ है उसमें ये पूछा गया है, तो उम्मीद है कि आने वाले किसी और एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपका पूछा जा सकता है, तो इसीलिए मैंने इस बार इसको वन डे वन न्यूज़ का टॉपिक बना लिया है। ठीक, before we proceed, this is a little bit about me. I am the faculty at Civil Academy and the subjects जो मैं यहाँ पर लेती हूँ, this is social issues, general science, international relations and current affairs. और ये सारे लेक्चर्स आप एक जगह पर आपको मिल सकते हैं अगर आप प्ले स्टोर से civil academy का, अगर आप प्ले स्टोर से civil academy का जो ऐप है उसको डाउनलोड करेंगे तो आपको फोर डेज़ तक इनका सब्सक्रिप्शन जो है वो आपको फ्री मिलेगा, फोर डेज़ तक सब्सक्रिप्शन। तो आराम से वहाँ पर जाकर के आप सारे लेक्चर्स को फोर डेज़ में जितना मैक्सिमम देख सकते हैं उतना देख सकते हैं। ठीक, इसके अलावा भी civil academy के कई सारे इनिशिएटिव्स हैं। एक तो मैं ही आपको अभी जो ले रही हूँ that is one day one news, and ये आपका एक दिन में एक न्यूज़ आता है। एंड नेक्स्ट आपका है करंट का क्लास, current affairs की क्लास जो सर लेते हैं आपकी टेन पी एम पर होती है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी। एंड नेक्स्ट एक आपकी होती है जनरल स्टडीज़ की क्लास, जिसमें सर एमसीक्यूज़ को प्रैक्टिस कराते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, और ये होती है आपकी एट पी एम पर, शाम को आठ बजे होती है यह आपकी। तो ये सारी क्लासेस अगर आप देखते हैं तो पहली बात तो फ़ायदा ये है कि ये क्लासेस ना आपकी कम्प्लीटली फ्री हैं स्टूडेंट्स। तो फ्री होने की वजह से ये है कि इजीली आपके लिए एक्सेसिबल हैं, आप आराम से इनको घर बैठ कर के देख सकते हैं। और इम्पॉर्टेंट इसलिए हैं बिकॉज इनसे जो भी इनमें डिस्कशन होता है इनसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे गए हैं आपके यूपी PCS में भी पूछ लिया गया है और uppsc में भी आपके इससे क्वेश्चंस बन जाते हैं। ठीक, तो इन फ्री इनिशिएटिव्स का civil academy के का आप फ़ायदा उठाइए। चलिए हम तो चलते हैं अपने वन डे वन न्यूज़ की तरफ, Jain Pilgrimage Sites जो कि यूपी में है। ठीक है, तो बात करनी है आज हमें इम्पॉर्टेंट Jain Pilgrimage Sites की जो कि उत्तर प्रदेश में आपकी कौन-कौन सी हैं। ठीक, चलिए बात करते हैं इस पर।
अगर मैं बात करती हूँ सबसे पहली साइट की, तो सबसे पहला है आपका और इम्पोर्टेंट वो है अयोध्या। अयोध्या सिर्फ रामचंद्र जी की ही नगरी नहीं है, ये बर्थ प्लेस है जैनियों के भी पांच जो तीर्थंकर्स हुए हैं। जैनियों के टोटल चौबीस तीर्थंकर हुए हैं, उनमें से जो पांच तीर्थंकर हैं उनका बर्थ प्लेस आपका अयोध्या ही है। तो जैनिज्म के लिए भी अयोध्या बहुत इंपॉर्टेंट है, ना कि सिर्फ रामचंद्र जी के लिए, ठीक है। तो कौन-कौन हैं जिनके बर्थ प्लेसेस आपके अयोध्या में पड़ते हैं? तो दिस इज, uh, ऋषभ देव जो आपके पहले तीर्थंकर हैं, देन अजीत नाथ जो आपके सेकंड तीर्थंकर हैं, देन आपके फोर्थ तीर्थंकर अभिनंदन नाथ, ये भी आपके अयोध्या में ही इनका बर्थ प्लेस रहा। देन उसके बाद सुमति नाथ जो कि पांचवें तीर्थंकर हैं, और देन उसके बाद अनंत नाथ जो कि आपके फोर्टीन्थ तीर्थंकर हैं। तो इस तरीके से अयोध्या सबसे पहली साइट तो हमें मिली Ayodhya. Ayodhya is the birth place of five Tirthankars of Jainism. Jain जो गुरु हैं, मतलब जैन धर्म के जो पांच तीर्थंकर हैं उनका बर्थ प्लेस बना है। किस किस का है देखिए, ये थोड़ा सा ना न्यूज़ आज का फैक्चुअल है पर इम्पॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा आप इसको। पहला कौन है? ऋषभदेव, पहले हैं ऋषभदेव और ये आपके पहले ही तीर्थंकर हैं। दूसरा अजीतनाथ का भी बर्थ प्लेस है और ये दूसरे तीर्थंकर हैं। नेक्स्ट है अभिनंदन नाथ जो कि चौथे तीर्थंकर हैं, और पांचवे हैं सुमति नाथ जो कि पांचवे तीर्थंकर हैं। इसके बाद अनंत नाथ जो कि चौदहवें आपके तीर्थंकर हैं। इन सब का बर्थ प्लेस है अयोध्या और इसीलिए ये एक जैन पिलग्रिमेज साइट है, इंपॉर्टेंट जैन पिलग्रिमेज साइट है, जैनियों का एक महत्वपूर्ण धार्मिक स्थल है। ठीक, चलिए बढ़ते हैं दूसरी साइट की तरफ। दूसरी साइट है इम्पॉर्टेंट जो यूपी में जैनियों के लिए फेमस है या जैन धर्म के लिए फेमस है, वो है काशी। काशी आपका बर्थ प्लेस है सेवेंथ तीर्थंकर जिनका नाम है सुपार्श्वनाथ और तेईसवें तीर्थंकर जिनका नाम है पार्श्वनाथ। तो दो तीर्थंकर का बर्थ प्लेस है काशी, वन इज सुपार्श्वनाथ और नेक्स्ट है पार्श्वनाथ। इसमें से जो सुपार्श्वनाथ हैं वो सातवें तीर्थंकर हैं, जबकि जो पार्श्वनाथ हैं वो तेईसवें तीर्थंकर हैं। इस न्यूज़ से ना आप लोग एक काम और भी करिएगा, ऐसा टेबल बना लीजिएगा, तीर्थंकर और उनका बर्थ प्लेस यहाँ पर लिख लीजिएगा, तीर्थंकर और उनका यहाँ, यहाँ पे लिखेंगे तीर्थंकर और यहाँ लिखेंगे उनका बर्थ प्लेस। इस तरीके का एक टेबल बना लेना और एक दूसरा टेबल बनाना तीर्थंकर और कौन से नंबर के हैं वो, ठीक है, फर्स्ट हैं, सेकंड हैं, थर्ड हैं, फोर्थ हैं, ये भी बना लेना। ठीक, चलिए सेकंड इंपॉर्टेंट प्लेस मिला हमें Kashi. Now next important place जो हमें मिलता है that is in district Kaushambi और विलेज पड़ेगा पबोसा। डिस्ट्रिक्ट कौशाम्बी, विलेज पड़ेगा कोशा।
कौशाम्बी विलेज पड़ेगा पबोसा, और ये रिलेटेड है सिक्स्थ तीर्थंकर जिनका नाम है पद्म प्रभु। तो छठवें तीर्थंकर से रिलेटेड हो गया आपका कौशाम्बी, और कौन सा गांव, तो विलेज पबोसा। ठीक, ध्यान रखेंगे इसको। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और दूसरी साइट देखते हैं। चौथी जो इम्पोर्टेंट साइट है, ध्यान रखिएगा, अभी तक हमने तीन देख ली। पहली देखी थी अयोध्या, पहली हमने देखी अयोध्या, दूसरी हमने कौन सी देखी, काशी, और तीसरी हमने देखी कौशाम्बी में विलेज पबोसा। ठीक, अब आते हैं चौथी साइट पर। चौथी साइट है हमारी श्रावस्ती। चौथी कौन सी साइट है स्टूडेंट, श्रावस्ती। ये किससे रिलेटेड है, थर्ड तीर्थंकर से, और उनका नाम क्या था, संभवनाथ। तीसरे तीर्थंकर से रिलेटेड साइट कौन सी है, श्रावस्ती। इनका नाम क्या था, संभवनाथ। और इसी वजह से यहाँ पर है फेमस शोभानाथ टेम्पल। तो शोभानाथ टेम्पल किसके लिए है, जैन धर्म के लिए फेमस है। कहाँ पर है, श्रावस्ती में है। किससे रिलेटेड है, कौन से तीर्थंकर से रिलेटेड है, संभवनाथ से रिलेटेड है। तीन बातें ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट प्लेस पड़ता है देवगढ़। देवगढ़ जो फेमस प्लेस है ये एंशिएंट जैन स्टैच्यू के लिए फेमस है, यानी जो पुरानी जैन कलाएं हैं या पुरानी जो जैनों की मूर्तियां हैं उनसे रिलेटेड है प्लेस आपका देवगढ़। और इसीलिए इसे हम क्या बोलते हैं, फोर्ट्रेस ऑफ गॉड्स, यानी भगवानों का किला। इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं, फोर्ट्रेस ऑफ गॉड्स भी बोलते हैं। तो पांचवा आपका इम्पोर्टेंट प्लेस हमें जैन, जैन धर्म का मिला यूपी के अंदर, दैट वाज देवगढ़। और ये आपका क्यों फेमस है, किसी का बर्थ प्लेस नहीं है, किसी की साइट नहीं है, बस यहाँ पर जैन स्टैच्यूज के लिए ये फेमस है, जैन मूर्तियों के लिए फेमस है, और इसीलिए इसे क्या बोलते हैं, फोर्ट्रेस ऑफ गॉड्स भी बोलते हैं। ठीक, चलिए आगे चलेंगे, नेक्स्ट साइट देखेंगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट साइट हमें मिलती है महोबा में। छठवीं साइट है, ध्यान रखेंगे, छठवीं साइट है, सिक्स्थ साइट है, ये मिलती है महोबा में। और ये भी आपकी फेमस है स्टैच्यूज के लिए, जहां पर 24 तीर्थंकर्स की स्टैच्यूज लगाई गई हैं। कैसे लगाई गई हैं, रॉक्स को कट करके। ठीक, किस माउंटेन पर रॉक्स को कट किया गया है, किस माउंटेन की रॉक्स कट की गई हैं, गोखर माउंटेन। तो छठवां प्लेस हमारे लिए इम्पोर्टेंट जैन पिलग्रिमेज आया महोबा में। क्या हुआ है यहाँ पर, स्टैच्यूज लगाई गई हैं, स्टैच्यूज बनाई गई हैं 24 तीर्थंकर्स की। कैसे बनाई गई हैं, एक गोखर माउंटेन है, उनकी रॉक्स को कट करके बनाई गई हैं। ठीक, नाउ नेक्स्ट है आपका ककंडी। नेक्स्ट ककंडी, ये भी आपका है, ये आपका है देवरिया में, ठीक। नेक्स्ट है ककंडी, कहाँ पर है? देवरिया में है। क्यों है इम्पोर्टेंट? बिकॉज ये रेजिडेंस है नाइन्थ तीर्थंकर का, जिनका नाम क्या था? लॉर्ड सुविधिनाथ, और या फिर इन्हें पुष्पदंत भी कहते थे। यानी जो हमारे पास सातवीं इंपॉर्टेंट साइट आई वो आई ककंडी। कहाँ है? देवरिया में है। क्यों इम्पोर्टेंट है? बिकॉज ये रेजिडेंस है नाइन्थ जो तीर्थंकर हैं उनका। नौवें तीर्थंकर का नाम क्या है? सुविधिनाथ उनका नाम है। इन्हें पुष्पदंत भी कहते हैं। ठीक, यहाँ तक बातें समझ में आई। ये जो पाँच और छः साइट्स थी, छः सात साइट्स थी, वो हमने देखी। किससे रिलेटेड हैं? जैन धर्म से रिलेटेड हैं। कुछ या तो स्टैच्यूज के लिए फेमस हैं, या फिर जो तीर्थंकर हैं उनके बर्थ प्लेस के लिए फेमस हैं, या फिर उनसे एसोसिएटेड हैं। ठीक है, चलेंगे आगे। नेक्स्ट, तो अब आपके पास आ गया है इन्हीं साइट्स जो भी अभी हमने डिस्कस की, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन। वीडियो को पॉज करेंगे, क्वेश्चन को आराम से पढ़ेंगे और इसका आंसर करने की कोशिश करेंगे। क्वेश्चन जो भी अभी हमने डिस्कस किया है पूरी तरीके से उसी पर ही बेस्ड है, कुछ भी एक्स्ट्रा इसमें नहीं है। ठीक, एक साइड में साइट्स लिखी गई हैं, दूसरी साइड में लिखे गए हैं किस तीर्थंकर से रिलेटेड है। सबसे पहला है श्रावस्ती संभवनाथ। श्रावस्ती संभवनाथ से रिलेटेड है, यस बिल्कुल ठीक है, संभवनाथ से रिलेटेड है। काशी पार्श्वनाथ से रिलेटेड है, यस पार्श्वनाथ क्या थे आपके ट्वेंटी थर्ड तीर्थंकर हैं, उनसे रिलेटेड है काशी, उनका बर्थ प्लेस है। नाउ थर्ड जो सी कौशाम्बी किससे रिलेटेड है? पद्म प्रभु से, बिल्कुल सही, पद्म प्रभु से रिलेटेड है कौशाम्बी। नेक्स्ट अयोध्या, अयोध्या तो पांच से रिलेटेड था, उनमें से एक अजीतनाथ भी थे, तो ये वाला ऑप्शन भी आपका जो मैचिंग है वो क्या हो जाएगी, ठीक हो जाएगी। तो यानी सब जो जिसके सामने लिखा हुआ है वो सही से मैच है, तो आंसर बन जाएगा ए, दैट इज ए का वन, ए बन जाएगा आंसर आपका, ए का वन, बी का टू, सी का थ्री, डी का four is the correct answer of this question. ठीक, आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपने इससे गैदर की होगी। फिर एक बार नए वन डे वन न्यूज़ के साथ में एक नई न्यूज़ आप लोगों के लिए, एक नया इन्फॉर्मेटिव कुछ लेकर के आप लोगों के सामने आऊँगी। हाँ, अगर ये वाला वीडियो पसंद आया हो आपको तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। लाइक भी कर दीजिए भाई, मुझे भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिल जाएगा ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए क्रिएट करने का। और शेयर भी कर दीजिए, जिन लोगों को इसकी जानकारी नहीं है उन्हें भी इसके बारे में थोड़ा सा पता चल जाएगा, बिकॉज नॉलेज फैलाने से ही बढ़ती है। ठीक, देन सब्सक्राइब भी कर दीजिए, थोड़ा सा हमारे चैनल का भला हो जाएगा। ठीक, और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। So thank you so much, have a nice day.